कि अपने दुकान में और अपने दुकान से घर जाने के बाद जाएंगे उधर गुमने जाएंगे तो अधरी का यह आज सीन दिखाएंगे तो ब्लॉग में बने रहिएगा और हमारे चैनल में नहें हो तो सब्सक्राइब कर लिएगा और अच्छा लुक दे रहा है अभी हम घर से निकल चुके हैं और यह इदर का कुछ इस प्रकार से न जा रहा है जो की बहुत ही अच्छा लुक दे रहा है अभी हम कुछ फास्ट कर दिये हैं तब तक आप इस नेचर का मजा लीजिए और वीडियो में एंड तक जरूर बने रहिएगा आज मैं अकेले नहीं आया हूँ मिले साथ प्रतीग भी आया है और इधर बहुत सारा इटा का भठा लगा हुआ है और ये हमारे अस्कुल का बिल्डिंग है जो की इधर से बहुत ही अच्छा लुक आता है हमारे यहां का आस्मान ये एक छोटा सा जामुन का प्रेड जो की अभी इसमें एक दो जामुन लगा हुआ है तो वो अभी हम तोड़ लेंगे और खा जाएंगे तोड़ के खा चुके हैं और अब जा रहें एक कुवा की और कुवा की और पहुँच गया है और प्रतिक आगे चला गया है हमको पीछे छोड़ के चलिए देखते हैं कितना गढ़ा है ये कुवा में इसमें ज़्यादा तो गढ़ा नहीं है और पानी भी ज़्यादा नहीं है तो अभी चलते हैं आगे की और ये एक ये कुछ चीज पाएं हैं जो की बहुत अच्छा लग रहा है हमको देखने में और फिर से चलते हैं वह छोटे से जामून के पेड़ की और अभी उधर से आ चुके हैं और अब जाते हैं हम दुसरे साइड इधर एक आम का बागान था बट वो हवा की वज़े से यही था तो ये एक दिन आंधी आया था और पोड़ा इसे उड़ा के ले गया था अब हम जाने लगें घर ये हमारे घर जाने का रास्ता है जो कि मैं अगले ब्लॉग में दिया था जो कि कल का ब्लॉग था तो वीडियो यही खतम करते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई सब्सक्राइब जरूर किजेगा झाले जर्टोर के लिए जरुग में अगले का घर मनें साइब जरे घक काल वीडियो च्वोग खता करता हैं